अस्लामलेकुम बच्चों कैसे हैं आप लोग ł sind… twenties… ne all आप लोगों ने क्या पढ़ा था ? ह स्था, हां, तकी कहानी पड़ी थी हम छुब उने है ना उसमें कौन-कौन था ? उस्में तितलियां भी थी, उसमें तीर था, उसमें तीटर था, तलवार भी थी है ना कितनी अच्छी कहानी थी अच्छा बच्छो फिर आपने वो कहानी अपनी फ्रेंड्स को सुनाई थी सुनाई थी शाबाश चले आज हम करते हैं एक नई एक्टिविटी करें चले जी आज हम करते हैं नई एक्टिविटी और उसमें कुछ नई चीजे देखेंगे और आ ये है तीतर, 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 वेरे गुड़, ये है तीतर, ये है तर्बूज, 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 और ये है तीर, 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 हमने क्या क्या चीज़े देखी, हमने देखा, तीतर, तर्बूज, तीर अच्छा बच्छो अब आपने इन तीनों चीजों में एक चीज को गौर किया है कि इन सब की शुरू की आवाज एक जैसी है देखें जैसे तीतर तर्बूस तीर तीतर तर्बूस तीर यानि के सब की शुरू की आवाज है तीतर तर्बूस तीर यानि के ये सारे घुर्ज हैं वो सारे लव्ज वो किस से स्टार्ट हो रहे हैं बिल्कुल सब तर से स्टार्ट हो रहे हैं सब की शुरू की आवाज तर है वेरे गुड अच्छा बच्चो आप लोग अब तर से मिलना चाहेंगे है ना कि भाई ये तर है कौई कि सारे हुर्ज जो है वो तर से स्टार्ट हो रहे है तो मिलना है आप लोग उतर से मिलना है चले आइस क्लोस कीजे जब तक आप आइस क्लोस नहीं करेंगे वो नहीं आएंगे आइस क्लोस कर ली Very good चले जी यहाँ देखे यह है त आइस खोले शाबाज यह है त त त त Very good समझ में आगया कितने खुबसूरत से और छोटे से है ना यह हम अब देखते हैं यह तर सहाब जो है वो कैसे बने हैं और जब हम किसी हुर्फ को बनाते हैं तो उसके लिए क्या पढ़ते हैं एक छोटी सी नजम पढ़ते हैं और तर सहाब की भी एक नजम मौझूद है पढ़ेंगे मेरे साथ है ना तो हम कैसे पढ़ते हैं पहले हम उसको बनाते हैं जब बनाते हैं लिखना सीखते हैं तो फिर हम उसकी नजम भी पढ़ते हैं साथ साथ तो मेरे साथ अब हाथ खोले तू फिंगर्स को बन करें, उस पर एक अपना घुटा रखें और ऐसे स्ट्रेट कर लें इसके बाद अब हम पढ़ना शुरू करेंगे हाथ उठाओ, ताली बजाओ, दो नुकते तोपे लगाओ हाथ उठाओ, ताली बजाओ, दो नुकते तोपे लगाओ वा, कितनी मज़े की नज़म है, अच्छी नज़म है न, हाँ, इसमें क्या है भई हाथ उठाओ, ताली बजाओ, दो नुकते तोपे लगाओ कितनी मज़े की नज़म है भई हम, चलें बच्चो, अब हम क्या करते हैं, अपने बुक का पेज नमबर नाइन खोलते हैं, यह हमारे पास पेज नमबर नाइन और उसमें हम काम करेंगे आज, ठीक है इसके बाद हमारे पास यहां पे तीन आइकन्स मौझूद है हमारे पास क्या मौझूद है, तीन आइकन्स मौझूद है हम जो भी काम करते हैं, उसमें आइकन्स देखते हैं और आइकन्स देखके हम काम शुरू करते हैं हमें पाता है कि this page पर क्या करना है ठीक है चलें जी पहला icon है क्या है I can में कुछ lines बनी हुई है और एक finger रसी मतलब हमें इस page पर क्या करना है यह icon हमंसे कहता है जी पढ़िए पढ़िए लिए दूसरा icon है जिसमें बर किया धी शकल बनी है pencil रखिवी है वे क्या करना है? पैंसिल फेड़िये पैंसिल फेड़िये पैंसिल फेड़िये शाबाश और अब हम देखेंगे तीसरा आइकन जिसमें बिल्ली बनीवी है और बिल्ली पे एक कलर रखा हुआ है है ना? तो हम क्या बोलेंगे? इस page में हमने क्या करना है? यह आई करना हम से क्या कह रहा है? Yes, very good रंग भरिये रंग भरिये रंग भरिये यानि के हमने इस page में पहले पढ़ना है उसके बाद pencil फेड़ना है और उसके बाद रंग भरना है शबाश चले जी अब हमारे पास page मौजूद है यहाँ पे लिखा है त यह है तीतर तर तर्बूस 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 तीतर तर्बूस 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 तीर तीर अब हमने क्या करना है अब हमने pencil फेड़नी है हम pencil कैसे फेड़ेंगे यहाँ पे हम pencil रखेंगे देखें आपने तर की आदी शकल बनी हुई है उस पे कुछ dots बने हुए है ठीक है ना dots पे शुरू में क्या है एफ बड़ा सा dot बनावा है हमने उस बड़े से dot पे pencil रखनी है और आहिस्ता आहिस्ता हमने तर बनाना है अच्छा हमारा तर बहुत अच्छा बन जाए और जल्दी से बन जाए तो उसके लिए हम क्या करते हैं वेरे गॉड हम उसके लिए उसकी नजम पढ़ते हैं तो जैसे जैसे आप तर पे हाथ फेरेंगे pencil फेरेंगे तो आप उसकी नजम पढ़ती रहेगा ठीक है कैसे हाथ उठाओ ताली बजाओ दो नुकते तर पे लगाओ ठीक है उसके बाद हमने क्या करना है इस page पे रंग भरना है फिर आप क्या करेंगे अच्छे से color जो हैं वो इन सब तस्वीरों में भरेंगे ठीक है कोशिश करिएगा कि रंग जो हैं वो तस्वीरों से बाहर नहीं जाएं ठीक है इसके बाद आपने काम complete करके अपने परियर्स को दिखाना है उसके बाद teacher जब आपको call करेंगी तो आपने उनको अपनी ये वीडियो जो है जो हमने देखी है उसके बाद हमने काम सीखा है और उसकी जो है अपने picture उनको भेजनी है लेकिन उससे पहले इस वीडियो को बार-बार देखिएगा क्यूंके बार-बार देखने से आपको इन सब pictures की जो हमारे पास ये शकाल बनीवी है ये सारे लवस है इनकी शुरू की आवाज समझ में आ जाएगी और नजम भी तो आ जाएगी क्यूंके आप जब बार-बार सुनेंगे तो ये नजम आपको याद भी हो जाएगी ठीक है फिर कल जब हम मिलेंगे तो ये नजम दुबारा सुनेंगे तैंक यू